अब मैं सुनाना चाहता हूँ आपको उस कॉंग्रेस नेता जी हाँ उस कॉंग्रेस नेता का ब्यान जिससे ब्रिश भूशन शरंड संग भी दढ़ते हैं थरतर कापते हैं मैं बात कर रहा हूँ कॉंग्रेस की कतावर नेता सुप्रिय श्रिनेत जिनोंने अमिशा को भी नहीं देखे छोड़ा है अगर कोई गलत बात लगी है तो उसका सीधा जवाब दिया है घ्रह मंत्री अमिशा और मोदी तक को सुनिए ब्रिज भूशन सरंड शिंग के मामले में सुप्रिय श्रियत ने क्या कहा है करीब 13 दिन होने को आए और इस देश के सबसे होनहार खिलाडी जो इस देश के लिए पदक जीत कर लाते हैं दिल्ली की सडकों पर बैठ कर प्रदर्शन कर रहे हैं न्याई की आस में पर आस उन्होंने किस से लगाई है उस सरकार से जिसके अंदर की नेतिकता और मर्यादा पूरी तरे से मर चुकी है असलियत तो यह कि कल शाम को जो जंतर मंतर पर खिलाडियों के साथ हुआ भयावे हैं अमित शाह की दिल्ली पुलीस ने खिलाडियों के साथ बचसल उकी करी महीला खिलाडियों को गंदी गंदी गालिया दी गई वहाँ पर हाथा पाई गी गई लाठिया चलाई गई ये सब किसके इशारे पर हो रहा है ये सवाल उठता है लेकिन उससे पहले एक बात कहनी जरूरी है कि गंभीर आक्षेपों से खिरे भाजपा के बहुबली सांसद ब्रिजभूशन शरर सिंग ने साब तोर से ये कह दिया है जब प्रधान मंत्री साथे 2021 से पता है क्योंकि विनेश फोगट ने जिनको वो घर की लड़की कहते है उसने जाके खुद इनको बताई है और अब ये भायावेस्तिती देखकर भी आप चुमपने मैठे रहीएगा मोदी जी आज सवाल इस बात का है कि क्या आप अपनी चुमपी तोड़ियेगा और किस मूँ से आप करनाटका आकर यहाँ पर नारी शक्ती की बात करते हैं जब देश की बेटियों के साथ बदसलुकी हो रही है लेकिन इस पूरे प्रकरण में बहुत सारे चेहरे बेनकाब हो रहे हैं मैं पहली बात करना चाहती हूँ इस देश के ग्रह मंत्री अमित शा की अमित शा की दिल्ली पुलीस की असलियत यह है कि उन्होंने एफ आई आर ही लौज नहीं करी तब तक जब तक सुप्रीम कोट ने निर्देश नहीं दिया और अमित शा की दिल्ली पुलीस ने कल महिला खिलाडियों के साथ और अन्ने वहाँ पर खिलाडियों के साथ बद जी की करनी ही पड़ेगी क्योंकि जो आरोपी है वो कह रहा है मोधी जी कहें तो मैं स्तीफा दे दूँगा लेकिन मोधी जी पता नहीं किस चीज का इंतजार कर रहे हैं मोधी जी को तो 2021 से पता था कि ऐसा कुछ है पता नहीं किस बात का इंतजार कर रहे हैं जब मेडल जीत क बेनकाब होता है इस देश के खेल पूद मंतरी का अनुराक ठाकुर का आप मीडिया के इवेंट्स में जाके स्किपिंग करिएगा पुश अप्स करिएगा और जो महिला खिलाडियों का अरोप है जो आप पर वो सीधा अरोप लगा रही है कि आपने आश्वासन दिया था उस काल विकास मंतरी स्मृति रानी का उलों ने तो मौन धारण करिया इस पूरे मुट्दे पर वो गला फाड़के तभी चीकती है जब राहुल गांधी का नाम आ जाता है अन्यथा वो मौन धारण करके रहती है बाच में बड़ी बात करनी पड़ेगी इस देश के महिला आयो की रेखा वर्माजी की रेखा वर्माजी ने आप पर पट्टी बांधी हुई है वो पट्टी वो तभी खोलती है जब विपक्ष के खिलाप साजश रचनियों भाजपा के साथ मिलकर अन्यथा वो कहीं पर भी किसी महिला के खिलाप अत्याचार हो जाए वो एक शब्द नह कारवाई नहीं करती है विपक्ष का मामला हो दोड़ी दोड़ी चली जाएंगी काम करने के लिए सारा रंजिश के तहट साजश के तहट वो काम करती है छटा बड़ा बेनकाब जो होता हुआ व्यक्ति दिख रहा है बहुत प्रियांक कानुन को एंसी पीसी आर के चीफ जो उसका संग्यान ले ले उस पर कारवाई कर दे लेकिन अभी विपक्ष का नाम आजाने दीजे राहुल गांदी जी का नाम कहीं पर आ जाए अगर उनसे कुछ बच्चे मिलने चले आए तुरंट चिट्टियां लिखने लगते हैं चुनावाई हो सात्वा बड़ा बेनकाब और इससे मुझे थुड़ा दुख होता है वो बड़े बड़े खिलाडी वो नामी गिरामी सितारे हैं जो बड़े मुखरित होते थे जो खोब बोलते थे उसमें से कुछ है जिनका ओधा बढ़ गया जिनकी रिस्पेक्ट बढ़ दे चाहे वो न अपने चुप रहने से और अपने अनर्गल बयान बाजी से जो हक के लिए लड़ने उनको बवाल मचाने को आठवा तो मीडिया की बात करनी ही पड़ेगी तेनियस थिती है मीडिया की विचारों को समझी में नहीं आ रहा है क्या करें अब खिलारियों के पक्ष में तो बो यह पर सवाल करें या प्रधान मंत्री की चुपी पर सवाल करें क्योंकि ब्रजभूशन शारण सिंग कहते हैं प्रधान मंत्री बोल दे मैं स्तीफा दे दूंगा मजाल एक सवाल किया जाए कि प्रधान मंत्री क्यों नहीं बोल रहा है हरवार संग्रक्षन आरोपी को ही क् पुर्धान मंत्री और ग्रह मंत्री वो सवाल नहीं कर सको है। लेकिन असलियत यह है कि आप जो गेंद है ना वो प्रजभूशर शाणर सिंग ने आपके पाले में डाल दिये मोधी जी यह कहकर कि जब आप कहिएगा या ग्रह मंत्री कहेंगे तो वो रिजाइन कर देंगे। तो आप किस बात का अंतसार करेंगे। क्योंकि यह देश देख रहा है कि न्याय और अन्याय की बीच की दहलीज में आप खड़े होंगे। आप क्या करिएगा वो बताएगा कि इस देश की बेटियों की रत्ती भर भी आपको फिकर है की नहीं तेरा दिन से उपर होने को आ देते हैं आस्मों से रो रहें न्याय और अन्याय के पीच की इस देलीज में आप खड़े हैं क्या कीजिए रहा है तो देखा कैसे आपने कि सुप्रिया श्रीजट ने खुले तोर पर बोल दिया है कि अब ब्रिजभूशन चरण सिंग की खैर नहीं है क्योंकि भारत के कोन कोने से पहलवानों को समर्थन देने करिए लोग जो हैं वो एकटा हो रहे हैं और साथ इसाथ देखें जो दिल्ली पुलिस ने जो बरताफ किया था पहलवानों को मारा था पीटा था घसीटा था वो देखिए अब बतला जो है वो भारत की जनता भाजपा से लेगी किरकार कॉंग्रेस के दवाब से क्या प्रधानमंत्री मोधी उन पहलवानों की उन महिला पहलवारों की सुनेंगे जिनके साथ भाजपा के सांसत्त ने इतना दुर्वेबार किया है अगर वीडियो आपको अच्छे लिए लिए को लाइक किचे शेर किचे हमार चैनल सब्स किचे हमार चैनल सप्छे लिए